शोईब ने समाली किचिन की कमान और अपनी प्रेगनेंट वाइफ दिपिका को दिया पूरा आ रहा वल गाईज इसमें कोई शक नहीं शोईब इब्राहिम और दिपिका ककट टीवी टाउन के पावर्ण कपल में से एक है उनका प्यार, उनकी केपेस्ट्री, उनका हमेशा एक दूसरे के साथ खड़े रहना कपल गोस्त देता है इन दिपिका अपनी प्रेगनेंसी एंजोई कर रही है तो वहीं शोईब अपनी बेगम जान का खास खयार रख रहे हैं उन्होंने अपनी वीवी और परिवान के लिए इफतारी भी बनाई, इसका वीडियो शोजल मीडिया पर खूब वाइड़ हो रहा है शोईब बेगम इन दिनों अपनी प्रेगनेंट बेगम का खूब खया रख रहे हैं अगर आप दिपिका ककड को शोजल मीडिया पर फॉलोग करते हैं तो आप इस बात से अच्छी तरहे वाकिफ होगे कि वो हर स्तान अपने ससुराल वालों के लिए इफतारी या सहरी बनाती है इस साल मों प्रेगनेंट है बावजूद इसके वो हर दिन कुछ न कुछ जरूर बनाती ही रहती है लेकिन पहली पार शोई विबराहिम ने कि जिनकी कमान समहाली है और दिपिका को चुट्टी दे दी है उन्होंने इफतारी का खाना बनाया और दिपिका ने इस खूबसूरत बल को कैमरे में कैट किया अक्ट्रस ने कैप्शन में लेखा यहां सीरियस कुकिंग हो रही है साथ ही कई हार्ड एमोजीज भी बनाए शोईब ने इससे जुड़े एक व्लॉग भी शेयर किया है जिसमें उनकी मा भी उन्हें खाना बनाते देख काफी खुश है दिपिका गकर शादी के करीब पात साल बात मा बनने वाली है उन्होंने साल 2018 में शोईब इबराहिम से दूसरी शादी की थी कपल अपने पहने बच्चे के जन्म को लेकर बहुत एक्साइटेड है यहां तक कि बच्चे के जन्म से पहले उन्होंने अपने अपार्टमेंट के कदम पगल में नया घर खरी रहा है दोनों घरों और जोडने के लिए रिनोवेशन का काम फिनहार चल रहा है वेल बहुत जल प्रेगनेंसी के दिनों में फिनहार दिपिका शोचल मीडिया पर काफी अक्टिव है और फैंस को अपने पलपल की अपडेट्स देती रहती है उन्होंने बताये कि इस समय ना सर्फ शोएब बलकि पूरी फैंडी उनका ध्यान रख रही है तो इस अमेजिंग कपल के बारे में जानने के बाद और इनके इस अमेजिंग क्लिप और विडियोज को देखने के बाद क्या है आपके रियाक्शिंस